हेलो दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे Channel पे। मैं हूं अनन्या और आज हम बनाएंगे Veg momos. तो चलिए सबसे पहले हम स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। Veg momos है तो फिर स्टफिंग के लिए हमें चाहिए बहुत सारा वेजिटेबल्स। मैं यहाँ पर ग्रीन चिलीज़ और गार्लिक को ऐसे छोटे छोटे चॉप करके रखी हूँ। मैं यहाँ पर जिंजर को ऐसे ग्रेट करके रखी हूँ। मैं गाजर, कैप्सिकम और स्प्रिंग ऑनियन को ऐसे छोटे छोटे चॉप करके रखी हूँ। मैं यहाँ पर पत्ता गोभी को भी ऐसे बारीक काट के रखी हूँ। आप चाहे तो पत्ता गोभी को ग्रेट भी कर सकते हैं। आप अपने पसंद की कोई भी सब्जी ले सकते हैं, जैसे कि बीन्स, मटर या फिर कॉर्न, कुछ भी ले सकते हैं। अभी हम सारे सब्जियों को पैन में थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। इसके तो इसके लिए हम एक पैन चढ़ाएंगे और इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा तेल। तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए तो फिर हम इसमें ऐड करेंगे गार्लिक, ग्रीन चिलीज और जिंजर। अभी हम इसको बस एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे। इसको हमें ब्राउन नहीं करना है, बस एक मिनट के लिए फ्राई करना है, जैसे कि इसका रॉ स्मेल चला जाए। तो अभी ये फ्राई हो गया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे एक एक करके सारे सब्जियां। तो अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कैप्सिकम, फिर हम इसमें ऐड करेंगे गाजर। गाजर और कैप्सिकम को हम एक से दो मिनट के लिए पकने देंगे। हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, क्योंकि हम जब momos को स्टीम करेंगे तब ये सारी सब्जियां अच्छे से पक जाएंगे, तो इसलिए हमें इसको बस एक दो मिनट के लिए फ्राई करना है। तो गाजर और कैप्सिकम फ्राई हो गया है। अभी हम इसमें ऐड कर देंगे पत्ता गोभी। अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे सीजनिंग। तो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ नमक और थोड़ा सा black pepper powder. Soya sauce में भी नमक होता है, इसलिए हमें नमक देख के ध्यान से ऐड करना है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे सोया सॉस और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बस एक मिनट के लिए पकाएंगे। अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ spring onions. Spring onion add करने के बाद हम एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस को ऑफ कर लेंगे। फिर हमें स्टफिंग को बिल्कुल ठंडा करना है। ठंडा होने के बाद ही हम momos बनाएंगे।
तो अभी ये स्टफिंग बन गया है। अभी हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। फिर हम चलिए अब मोमो का डो बना लेते हैं। तो डो बनाने के लिए मैं यहाँ पर एक बर्तन में ले रही हूँ दो कप मैदा। आप चाहे तो आटे से भी momos बना सकते हैं या फिर आटा और मैदा दोनों को मिक्स करके भी बना सकते हैं। मैं आज यहाँ पर मैदे से ही बना रही हूँ। तो मैदे में हम ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक, फिर हम इसमें ऐड करेंगे पानी। एक ही बार में हमें सारे पानी ऐड नहीं करना है, हम पानी को थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे। अभी हम आटे को अच्छे से गूंद लेंगे। तो देखिए हमारा डो बनके तैयार है। हमें ये डो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनाना है। अभी हम ऊपर से थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। momos के लिए हमें थोड़ा सा टाइट डो बनाना है। अभी हम इसको ढक के रख देंगे। हमें डो को बस दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रखना है, ज़्यादा टाइम नहीं, नहीं तो ये डो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है और इसको बेलने में बहुत दिक्कत होता है। तो चलिए तब तक हम momos के लिए चटनी बना लेते हैं। चटनी बनाने के लिए मैं यहाँ पर एक पैन गरम कर रही हूँ। इसमें मैं ले रही हूँ थोड़ा सा पानी। फिर मैं इस दो टमाटर को इसे आधा आधा काट के इस पानी में डाल दूँगी। अभी मैं दो सूखी लाल मिर्च ले रही हूँ और इसको मैं तोड़ के उस पानी में डाल दूँगी। आपको अगर ज़्यादा तीखा पसंद नहीं है तो फिर आप इस लाल मिर्च के सारे जो सीड्स है वो निकाल दीजिए। अभी हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। फिर हम इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे टमाटर को इसे पलट देंगे। फिर हम इसको ढक के तीन मिनट के लिए पकाएंगे। तीन मिनट के बाद हम इसको खोल के टमाटर को फिर से पलट देंगे। देखिए टमाटर आधा पक गया है। अभी हम इसको ढक के और तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा टमाटर बिल्कुल अच्छे से पक गया है। आप चाहे तो इतना पानी रहने दे सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर पानी को थोड़ा सा कम कर दूँगी बॉईल कर करके। देखिए हमारा पानी कितना सूख गया है। अभी हम इसको ठंडा कर लेंगे, फिर इसको एक एक करके ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे।
इसका जो पानी है मैं उसको भी इस ग्राइंडिंग जार में डाल रही हूँ। अभी हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से गार्लिक और मुट्ठी भर पीनट्स। ये रोस्टेड पीनट्स है। अभी हम इसका एक अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। देखिए हमारा पेस्ट कितना स्मूथ अच्छे से बन गया है। आप इसको और थोड़ा पतला करना चाहिए, इसमें थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं। अभी मैं मैदे से इसे छोटे छोटे लोइयाँ बना के रखी हूँ। अभी हम एक लोई लेंगे और इसको हाथ से इसे अच्छे से स्मूथ कर लेंगे। फिर हम इसको ऐसे थोड़े से मैदे से डस्ट करेंगे और इसको धीरे धीरे बेलना स्टार्ट करेंगे। बेलने से पहले मैं इसको हाथ से इसे थोड़ा सा फैला रही हूँ, इससे बेलने में थोड़ा आसानी होता है। इसको हमें ऐसे किनारों से बेलना है, बहुत ही हल्के हाथों से। हम इस पर बिल्कुल प्रेशर नहीं देंगे, इसको पूरा धीरे धीरे करके बेलेंगे। देखिए मैं यहाँ पर इसको कैसे पलट पलट के बेल रही हूँ। अभी हम इस पर और थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे। अब हम इसको फिर से बेलेंगे। तो अभी हम इसमें थोड़ा सा स्टफिंग ऐड करेंगे, एक या डेढ़ चम्मच ही स्टफिंग ऐड करेंगे। ज़्यादा ऐड करने से ये बाहर निकल सकता है। स्टफिंग को हम इसे बीच में रख देंगे और इसको इसे धीरे धीरे साइड से फोल्ड करना स्टार्ट करेंगे। अब देखिए मैं यहाँ पर कैसे एक फोल्ड बना रही हूँ और दूसरा फोल्ड बना के उसको फिर वैसे ही फर्स्ट फोल्ड पे चिपका रही हूँ। आप ऐसे ही करना, एक एक करके फोल्ड बनाते जाना और इसको ऐसे ही फर्स्ट फोल्ड पे चिपकाते जाना। पूरे किनारों से हम इसको ऐसे ही चिपकाते जाएंगे। देखिए कितने अच्छे से हमारा फोल्ड्स बन रहा है। momos को आप बहुत आपके पसंद की कोई भी शेप दे सकते हैं। तो देखिए हमारा मोमो कितने अच्छे से बन गया है। अभी मैं इसको ऊपर से एक बार इसे फोल्ड करके उसको ऐसे ही चिपका दूंगी। तो देखिए हमारा मोमो बिल्कुल तैयार है स्टीम होने के लिए। अभी हम एक एक करके सारे momos बना लेंगे।
मैं यहाँ पर स्टीमर को पहले से चढ़ा ली थी। हमारा स्टीमर बिल्कुल गर्म हो गया है। अभी हम नीचे थोड़ा सा तेल ब्रश कर लेंगे इसे। आप चाहे तो इसके ऊपर एक पत्ता गोभी का एक लेयर भी रख सकते हैं। फिर हम इसमें एक एक करके सारे momos रख देंगे। तो अभी हम momos को ढक देंगे और इसको दस मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकने देंगे। तो अब दस मिनट हो गया है, चलिए देखते हैं। तो देखिए हमारा momos कितने अच्छे से पक गया है। अभी हम इसको निकाल देंगे प्लेट में और इसको सर्व कर देंगे। तो मैं यहाँ पर momos के साथ सर्व करने वाली हूँ थोड़ा सा टमाटो केचप, थोड़ा सा मेयोनीज़ और हमारा बनाया हुआ momos की चटनी। आप momos को इसे गर्मा गर्म ही सर्व कीजिए। तो दोस्तों हमारा momos बिल्कुल तैयार है। आपको अगर मेरी रेसिपी अच्छे लगे तो फिर आप कमेंट्स में ज़रूर बताना और ऐसे ही रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे Channel को सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं, बाय बाय।